आज मैं आपको एल्कलाइन वाटर के बारे में बता रही हूँ। ये एल्कलाइन वाटर आखिर है क्या? तो ये कुछ भी नहीं, सिर्फ आपके शरीर में सोने चांदी की कमी ना हो, इसी पानी को बड़े-बड़े फिल्म स्टार भी पीते हैं, क्रिकेटर भी पीते हैं। भाई वो इतना सारा पसीना बहाते हैं तो उनके शरीर में किसी भी खनिज लवण की कमी ना हो जाए, तो इस तो वे एक शुद्ध पानी पीते हैं, जिसको आपने कितनी बार देखा भी होगा, ब्लैक वाटर, सोने चांदी का पानी। तो आज इसी चीज़ को मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। भाई हमारे पास सबसे ज़्यादा अनमोल चीज़ है आपका शरीर। यदि इसी को ही आप डॉक्टरों के पास लेके जाते रहेंगे तो आप कैसे काम करेंगे? तो कुछ भी नहीं करना है, कोई ज़्यादा कॉस्टली नहीं है। नॉर्मल पानी को आपको यूज़ करना है और एल्कलाइन वाटर हमेशा आपके शरीर को फ़ायदा ही करेगा। तो डॉक्टरों के पास जाने से तो अच्छा है आप शुद्ध पानी पीजिए, और शुद्ध पानी जब आपके शरीर में जाएगा तो आपके शरीर से 10 बीमारियों को दूर भी करेगा। सेहत से बड़ी तो कोई भी चीज़ नहीं है। तो करते हैं आज की वीडियो की शुरुआत।
Hello friends, welcome back to my channel barewal rashmi. तो आज की जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि मैं आज आपको कुछ समय के लिए या थोड़े समय के लिए आप कैसे मिट्टी के बर्तनों का यूज़ करें या एल्केलाइन वाटर क्या चीज़ होती है, घर पर ही मैं आपको बताऊंगी। एल्केलाइन वाटर आप बना सकते हैं। तो आज की वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। यदि अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक करके क्लिक कर दीजिए ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिल सके। तो करते हैं शुरुआत। किचन एक ऐसा एरिया होता है कि जहां पे आप दिन भर काम करते ही रहते हैं और इसे क्लीन रखना कोई मुश्किल काम नहीं है। बस कुछ पॉइंट्स को आप फॉलो कीजिए और आपका किचन नीट एंड क्लीन रहता है। तो आज जो वीडियो मैं दिखा रही हूँ, मिट्टी के बर्तन का यूज़ कैसे करें। तो मिट्टी के बर्तन में मैं आपको आज एल्कलाइन वाटर कैसे बनाएं घर पर ही, बहुत आसानी सी ट्रिक है। तो सबसे पहले मैंने विनेगर को लिया है, विनेगर से अपने तांबे के बर्तन को साफ किया है, चांदी के सिक्के और अंगूठियां। सिरके के अंदर आप इन सब चीज़ों को डाल दीजिए, जो मैल होगी वो अपने आप कट जाएगी और आपके चांदी के सिक्के जो पुराने हो रहे हों वो भी साफ हो जाएंगे। अब इनका यूज़ करना आपको बताती हूँ। तो हमें लेना है एक पुराना घड़ा, या जो आप गर्मियों में यूज़ करते हैं, सिंपल सा एक घड़ा है। गर्मियों में हम इसी घड़े में पानी पीते हैं और सर्दियों में भी आप एल्कलाइन वाटर के लिए आप इस घड़े का यूज़ कर सकते हैं। तो इस घड़े में आप अपना नॉर्मल पानी भरिए, इसके लिए कोई आरओ पानी मैंने नहीं यूज़ करा है, बिल्कुल सिंपल वाटर है।
और इस पानी में आप डाल दीजिए एक तांबे का गिलास, साथ में आपके पास अंगूठी है या कोई सिक्का है सोने का या चांदी का, जो भी आपके घर में है, एक सिक्का है तो आप एक डाल दीजिए या दो तीन है तो वो डाल दीजिए। ये आपके, मैं जो अभी तीन सिक्के डाल रही हूँ ये चार आदमियों के लिए एक दिन के पानी की मात्रा पे बता रही हूँ। और मेरे पास ज़्यादा कुछ भी सिक्का नहीं था, मैंने अपनी सोने की रिंग ही डाल दी। और इस पानी को आप सात दिन तक यूज़ करते हैं। घड़े के अंदर का पानी बिल्कुल ख़राब नहीं होता, लेकिन ये जो सोने का, तांबे का या चांदी का असर आएगा इस पानी में, ये बारह घंटे बाद आएगा। बारह घंटे बाद ये पानी बिल्कुल पीने लायक हो जाएगा। तो सेहत से बड़ी तो कोई भी चीज़ नहीं है। सोना चांदी दोबारे से कमा सकते हैं, लेकिन ज़िंदगी चलेगी तो कुछ भी हाथ में नहीं है। तो इस पानी को आप गर्म ना करें, ठंडा पानी जैसा भी है आपको यही पीना है। और ज़्यादा दिन नहीं, सिर्फ पंद्रह दिन पानी पीजिए। पंद्रह दिन बाद आप नॉर्मल पानी पीजिए तो आपके शरीर में जो खनिज लवण की कमी होती है वो पूरी हो जाएगी। और हो सके कांच के गिलास में ना पी के पीतल के गिलास में इस पानी को पिए तो आपको ऑटोमेटिक फ़ायदा मिलेगा।
बच्चों को यदि आप काम सिखा रहे हैं तो उन्हें बताइए, यदि उसमें कमियां हैं तो उन कमियों को एक्सेप्ट कीजिए और बच्चों को हौसला दीजिए। अगर वो उन्होंने गलत रोटी बनाई है तो कोई बात नहीं भाई, एक दिन में तो हम लोगों से भी परफेक्ट रोटी नहीं बनी है। तो बच्चों को काम सीखने में थोड़ा समय लगता है, चाहे वो साल भर लगे, दो साल लगे, पर उन्हें काम करने दीजिए। जब बच्चे अपने आप से काम करने लगते हैं तो एक दिन उन्हें सफलता ज़रूर मिलती है। और जब ये सफलता बच्चे अपने आप गेट कर लेते हैं, प्राप्त कर लेते हैं, तो उनके अंदर एक उम्मीद भी जगती है कि हाँ, हम ये काम कर सकते हैं। तो यही आपका सपोर्ट बच्चों को इतना एनर्जिक एनर्जी से भर देता है। कभी आपके घर में यदि आप बीमार भी होते हैं तो आपके घर में ये फिर प्रॉब्लम कभी सामने नहीं आएगी कि आज खाना कौन बनाएगा। तो बच्चे अगर खाना बनाना सीखा, आप बच्चों को खाना बनाना सिखा रहे हैं, भले ही उनकी रोटी गोल है, तिरछी है, बड़ी है, कच्ची है, कोई बात नहीं भाई, बच्चे सीखते हैं, सीखने में ही टाइम लगता है। और एक दिन में तो ये कहते हैं कि बड़े से बड़े आदमी भी कलेक्टर नहीं बनता, वो भी कितनी बार पेपर देता है। तो ये ज़िंदगी की रोटी बनाना इतनी आसान बात नहीं है। तो बच्चों का सपोर्ट कीजिए। जब बच्चों का आप सपोर्ट करेंगे तो वो भी उस काम को दिल लगा के करेंगे। और बच्चों को जब दिखाई देता है कि हाँ, हमारी मम्मी ने ऐसी रोटी पे तारीफ़ करी है, पापा ने तारीफ़ करी है, तो अगली बार आपके बच्चे पहले से पहले जब आप रोटी सेकने के लिए जाएंगे, लाइए मम्मी मैं एक रोटी सेक देती हूँ, तो वो एक एक रोटी सेकने से ही बच्चे सीख जाते हैं। तो बच्चों का सपोर्ट ज़रूर कीजिए।
अगली टिप्स में मैं आपको बता रही हूँ, दिवाली पे जो हमारे घर में इतने सारे खाली कंटेनर इकट्ठे हो जाते हैं, ये प्लास्टिक के डिब्बे होते हैं, चाहे इसमें कोई स्नैक्स आया हो या कोई मिठाई आई हो, तो इन डिब्बों को आप फेंकिए ना, इन्हें एज ए आप सामान रखने के लिए यूज़ कीजिए। भाई बाहर से आप ऐसे बहुत सारे कंटेनर्स खरीदते हैं सामान को स्टोर करने के लिए, तो ये भी तो है, भले इनकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन आपके फ्रिज में बहुत सारा सामान रखने के लिए एक ऑर्गेनाइज़र की तरह ये कंटेनर्स इतना काम करते हैं। आपका फ्रिज भी ऑर्गेनाइज लगता है, सब्जियां भी फ्रेश रहती हैं और फ्रिज की बास्केट में जो आपकी पहले से सब्जियां पड़ी रहती थी उससे तो बहुत बेस्ट ऑप्शन है ये कि आपका फ्रिज भी ऑर्गेनाइज सा लगता है। और जो हमारी सब्जी है, यदि आज हमें नहीं बनानी है कोई बात नहीं, वो सब्जी कल भी बनाएंगे तब भी हमारी ये सब्जी फ्रेश रहेगी, धनिया पत्ती फ्रेश रहेगा। इस तरीके से कंटेनर में यदि आप रखते हैं तो धनिया पत्ती भी दो या तीन दिन आराम से चल जाता है। हर घर का माहौल अलग होता है, भाई ज़रूरी नहीं है कि आप डेली टू डेली सब्जी को परचेज़ करने के लिए मार्केट ही जाएं। कुछ घरों में सब्जी वीक के हिसाब से भी आती है या रोज़ रोज़ आप बाज़ार खरीद बाज़ार में सब्जी खरीदने नहीं जा सकते, तो वीक की सब्जी आप इस तरीके से घर में ला के स्टोर कर सकते हैं। और टमाटो हैं जो नॉर्मली हर सब्जी में यूज़ होते हैं, तो बहुत सारी ऐसी सब्जियां हैं, इतने बड़े बड़े कंटेनर, इन्हें आप फेंकिए ना, फ्रिज में रखिए सब्जी लगा, और इस तरीके से हमारी सब्जी भी बिल्कुल फ्रेश रहेगी। तो हम सभी चाहते हैं हमारा किचन बिल्कुल साफ ऑर्गेनाइज रहे। और किचन एक ऐसा एरिया होता है, आप इसे कितना भी नीट एंड क्लीन कर लीजिए फिर भी गंदा हो ही जाता है, मैसी हो ही जाता है। किचन में दिन भर काम चलता रहता है, चाहे आप कितना भी सोच लें कि अभी मैं दो घंटे रिलैक्स करेंगे, लेकिन किचन में कुछ ना कुछ ऐसा काम निकल ही आता है। तो अपने किचन को बिल्कुल क्लीन एंड साफ ड्राई रखने के लिए आपको कुछ पॉइंट्स को फॉलो करने होंगे। तो when you cut vegetables और peel any vegetables you used newspaper और अ प्लेट। तो फ्रेंड्स, यदि आप कभी भी सब्जी बनाते हैं, चाहे आप प्याज काटिए, गार्लिक को पील कीजिए, तो आप हमेशा या तो न्यूज़पेपर को यूज़ कीजिए या फिर कोई भी प्लेट रखिए, क्योंकि सब जब भी हम सब्जी बनाते हैं किचन में तो हमारी एक हैबिट होती है कि ऐसे ही सब्जी छीलना शुरू कर दिया और सारे छिलके आपके काउंटर बेस पे आ जाते हैं। या आपने लहसुन अदरक छीलना शुरू करा खड़े होकर वहीं पे किचन में, और लहसुन का जो छिलका होता है वहीं काउंटर पे छोड़ दिया, तो आप तो काम करके निकल गए, लेकिन वो छिलके पता नहीं कहाँ कहाँ तक हवा के झोंके से भी उड़ जाते हैं। तो कितना भी आपने साफ कर लिया हो किचन, बिल्कुल अनटाइडी लगेगा। और जब आप किचन में खाना बना रहे होते हैं, कुकिंग का काम कर रहे होते हैं, तो बहुत सारे ऐसे सामान ऊपर से कंटेनर निकल के आते हैं। जैसे आपने मिक्सी को यूज़ करा तो मिक्सी असेंबल करा है तो तुरंत मिक्सी को यूज़ करिए, साफ करके उसे तुरंत उसके प्रॉपर स्पेस पे रखिए। और यदि आपने गार्लिक को यूज़ करा है, गार्लिक को काटा है, चॉप किया है, कूटा है, जो भी कुछ आपने, तो ये सारी चीज़ों को आप टाइम टू टाइम हर चीज़ को परफेक्ट एक प्लेस दीजिए, तो ऑटोमेटिक आपका किचन साफ रहेगा। और जब भी आप तड़का लगाएँ किचन में तो या तो विंडो को ओपन कर दीजिए, यदि आपके घर में चिमनी है तो आप चिमनी का यूज़ कीजिए, तो इससे आपके घर में, इससे आपके किचन में कोई भी स्मेल नहीं रहेगी। और जब किचन बिना स्मेल के बिल्कुल साफ रहती है तो दूसरा इंसान भी यदि आपके किचन में आता है तो वो भी एक बार ये सारी बातों को नोटिस करता है कि हाँ भाई किचन कितना ऑर्गेनाइज है, साफ है। तो ये मैटर कभी नहीं करता कि आपका किचन छोटा है या स्मॉल है या बड़ा है, बस किचन साफ होना चाहिए और किचन में जो आपका सामान होता है वो अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज होना चाहिए। यदि आपका स्मॉल किचन है तो भी आप ये बिल्कुल कोशिश करिए कि जो सिंक एरिया है वो साफ रहे, क्योंकि किचन में जो बदबू खड़ी होती है या तो आपने वहाँ पे छिलके छोड़ दिए हैं या फिर धुले हुए जो बर्तन हैं या आपके गंदे बर्तन हैं उनमें जो बचा हुआ झूठन है वो ऐसे ही पड़ रहा है और पानी के साथ हमेशा झूठन बदबू ही खड़ी करती है। तो कोशिश करिए कुछ पॉइंटों को याद रखिए, तड़का लगाते हुए खिड़कियों को खोल दीजिए, जैसे ही आपने सब्जी छील के रख दी है तुरंत अपने काउंटर को साफ कीजिए, छिलकों का बिल्कुल बाहर फेंकिए, किसी गाय को दीजिए, गाय के पास जैसे आप रख देते हैं झूठन को तो सब्जियों के जो छिलके होते हैं उन्हें भी गाय खा लेती है। तो ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि भाई आप अपने किचन को कैसे रखना चाहते हैं। छोटी-छोटी सी बातें होती हैं और आपका किचन बिल्कुल ऑर्गेनाइज होने लगता है और हर किसी की ख्वाहिश होती है कि उसका किचन बिल्कुल साफ सुथरा रहे। और कुकिंग करते समय जो डिब्बे आपने मसाले कबर्ड से बाहर निकाले हैं या उनको यूज़ करा है तो तुरंत वाइप करके आप काउंटर को बिल्कुल साफ रखिए। या आपने बर्तन धोने के लिए जो आपने अपना साबुन यूज़ करा है, बर्तन साफ करने के जो मतलब वाइप्स होते हैं, वाइपर होते हैं, अगर आपके किचन में थोड़ी बहुत भी धूप आती है तो कोशिश करिए दस मिनट के लिए आप उस चीज़ को धूप में रखें।
और मिक्सी बाहर निकालिए तो उसे हमेशा उसका प्रॉपर प्लेस पे रखिए ताकि आपकी किचन ऑर्गेनाइज रहे। साफ किचन में काम करने का अलग से ही मन होता है और छोटा सा किचन काउंटर भी आपका इतना बड़ा लगने लगता है जैसे कितनी बड़ी किचन है हमारी। और एक गृहिणी होने के नाते मैं यही कहना चाहती हूँ कि साफ किचन में जब आप खाना बनाते हैं तो आपका मन भी लगता है, मन खुश होगा, मन खुश होके आप खाना बनाएंगे तो वो खाना भी आपके लिए फ़ायदा ही करेगा। या फिर ये आपने कोई सब्जी को काटी है तो उसको धो के रख दीजिए और किसी कपड़े पे उसको बिछा दीजिए ताकि उसका एक्स्ट्रा पानी भी निकल सके। भाई आप ऐसे ही तो उसको फ्रिज में रख नहीं सकते हैं, रखेंगे तो आपका साफ हुआ फ्रिज भी बेकार हो जाएगा। तो जैसे ही आपके घर में सब्जी आती है तुरंत सबसे पहला काम कीजिए, वो सब्जी को वॉश करके रख दीजिए ताकि उसे निचड़ने में टाइम लगता है और निचड़ने के बाद सूखने में भी टाइम लगता है। ये चीज़ें ऐसी नहीं होती हैं कि बस हमने बोला और काम हो गया, कुछ चीज़ों को टाइम लगता है। भाई दूध तो हर किसी के घर में कभी ना कभी उबल ही जाता है, तो कोशिश करिए पाँच मिनट के लिए आप तेज गैस कर कर वहीं पे खड़े हो जाएं ताकि आपका दूध बाहर ना निकले। यदि बाहर निकल गया तो बिना बात के ही आपका काम फैल जाएगा। जो सिर्फ पाँच मिनट का काम था वो पाँच मिनट से कब दस पंद्रह मिनट में कन्वर्ट हो जाएगा, वही आपको काम मत उलझन देने लगेगा। अभी तो आपने किचन साफ करा और दो मिनट के लिए आपका ध्यान इधर उधर हुआ, आपका दूध बाहर आ जाएगा। तो आप कभी-कभी आलकस कर जाएंगे कि कौन साफ करेगा। तो ये सारी बातें कुछ ऐसी होती हैं, इन्हें टाइम देना ही पड़ता है। या तो आप इस तरीके से अपनी गैस का फ्लेम ऑफ करिए, मतलब बिल्कुल ही स्लो करिए ताकि दूध बाहर ना आए, या बड़े बर्तन का यूज़ करें। और बड़े बर्तन का नाम लेते ही मुझे कुछ याद आया कि त्यौहार चल रहे हैं और त्योहारों में इतने सारे बर्तन बाहर आ गए, बड़ी-बड़ी कढ़ाइयाँ या फिर किसी हम गेस्ट को खाना देते हैं तो वो हमारे कांच के बर्तन भी बाहर आ जाते हैं। तो ये जब हम साफ करके सिंक के बाहर साफ करके वहीं पे काउंटर पे छोड़ देते हैं तो आपका किचन और भी ज़्यादा मैसी लगता है। तो जो चीज़ें जहाँ से यूज़ कर, उठा के यूज़ करी हैं, आप प्रॉपर कांच के बर्तनों को उनकी प्लेस दीजिए। और जो आपकी कढ़ाई हैं, बड़े-बड़े बर्तन निकल के आए हैं, उन्हें आप अपनी कबर्ड में रखिए, क्योंकि हर चीज़ काउंटर पे, जितना काउंटर पे रहेगी चीज़ें उतनी आपको बहुत ज़्यादा किचन आपकी मैसी दिखाई देगी।
दूसरी बात मैं ये कहना चाहती हूँ कि भाई हमारी जो मसालेदानी होती है, आप कितना भी साफ़ कर लीजिए, वीक में हमेशा ख़राब हो ही जाती है। जो उसका बेस होता है वहाँ पे थोड़ा बहुत मसाला गिर ही जाता है। और यदि आप मिट्टी के बर्तनों का यूज़ करते हैं तो इन्हें प्रॉपर धूप दिखाइए। मैं मिट्टी के बर्तनों को एक दिन छोड़ के यूज़ करती हूँ। एक दिन इनको यूज़ करा, दूसरे जैसे ही हमने साफ़ करा तो दूसरे दिन मैं इन्हें पूरी प्रॉपर धूप दिखाती हूँ, ताकि इसके अंदर जो हमारा खाना कहीं ना कहीं चिपक ही जाता है वो धूप के पास आकर कोई बैक्टीरिया भी है तो वो ख़त्म हो जाए। तो दूसरी बात मैं ये कहती हूँ, यदि आपके पास जो मसालेदानी है उसमें कुछ ना कुछ मसाला उसके बेस में गिर ही जाता है, तो जैसे ही आपकी कोई भी मसाला ख़त्म हुआ है तुरंत उस मसाले वाले डिब्बे को तुरंत साफ कीजिए और फिर उसके बाद आप फिल करके रखिए। ये मत सोचिए कि जब पूरे मसाले ख़त्म हो जाएंगे मैं तभी इसे साफ़ करूँगी। चीज़ों को साफ़ करना सिर्फ आपके हाथ में होता है। यदि आप ये सोचेंगे नहीं पूरे मसाले ख़त्म होंगे जब ही मैं साफ़ करूँगी, तो ऐसा तो कभी नहीं हो पाता। कुछ ना कुछ आप उसमें फिर से फिल कर देंगे और आपकी मसालेदानी बहुत ज़्यादा गंदी दिखाई देगी। और किचन का काम है, काम करो पर उसे तुरंत के तुरंत साफ भी करो। और किसी भी काम को करने के लिए आपको अपना पूरा फोकस करना पड़ता है, चीज़ों को दिमाग में रखना पड़ता है कि भाई कौन सा डिब्बा खाली हो रहा है, क्या किचन में सामान ख़त्म हो रहा है। तो चीज़ें अपने आप खूबसूरत होने लग जाती हैं जब आप मन लगाकर काम करते हैं। यदि आप ऊपरी मन से काम कर रहे हैं तो आप कितना भी अच्छा खाना बना लीजिए, उसमें टेस्ट नहीं आने वाला। वो एक आपने कहावत सुनी है कि जब आप दिल से खाना बनाते हैं तो नमक की रोटी भी पकवान जैसे दिखाई देती है। तो खाना भले सिंपल हो लेकिन उसमें प्यार डालिए। प्यार डालने से वो खाना आपको पचेगा भी, डाइजेस्टिव भी होगा, अच्छा भी लगेगा। सबसे अच्छी बात है आपका मन खुश होगा। मन खुश होते ही आपके साथ जो आपका परिवार बंधा हुआ होता है वो ऑटोमेटिक खुश हो जाता है। और जब मौसम बदलता है तो शुरुआत में थोड़ी सी परेशानी सबको आती है। सब सोचते हैं कौन ठंडी में इतना काम करेगा, पर किचन के जो काम होते हैं वो कभी ख़त्म नहीं होते हैं, चाहे सर्दी हो या गर्मी हो। किचन के काम हमेशा अपने टाइम टू टाइम खड़े हो जाते हैं कि आओ भाई मुझे साफ़ करो।
तो कुछ ऐसे कामों को करने के लिए आप कभी वेट मत कीजिए और कि भाई एक घंटे बाद कर लेंगे या दो घंटे बाद कर लेंगे। इतनी देर में आपका दिमाग यही सोचता रहेगा किचन फैला हुआ है, किचन अभी साफ नहीं हुआ है। तो चीज़ों को जब भी आप यूज़ करें, एक तो आप उन्हें साफ करके रखें तुरंत। यदि किसी चीज़ को आपने यूज़ करा है और आपने उससे सही से प्रॉपर से साफ करके नहीं रखा है तो आपका एक काम तो ये बढ़ गया कि भाई जब आप उसे दूसरी बार यूज़ करेंगे तो सबसे पहले सोचेंगे पहले इसे साफ कर लेती हूँ फिर यूज़ करूँगी। तो कुछ चीज़ों को आप ये सोचिए कि पहले उसे साफ करना है, फिर उसे सही जगह रखना है। बर्तन सर्दियों में हो, गर्मियों में हो, हमेशा निकलते ही रहते हैं। अभी आपने किचन काउंटर साफ करा है, फिर आपके घर में बच्चे पानी पीते हैं या चाय, पानी, दूध, खाना, तो किचन में जो बर्तन होते हैं मिनट टू मिनट होते ही रहते हैं। तो इसके लिए आपको चाहिए कि किचन जो आपका सिंक एरिया है उसमें तीन बर्तन भी हैं या चार बर्तन भी है, तुरंत उन्हें वॉश करके रखिए। और वॉश करने के बाद जैसे ही उनका पानी निचड़ जाए तो साफ कपड़े से पोंछ के बर्तनों को एक प्लेस दीजिए, स्पेस दीजिए, उनका जो स्पेस है जहाँ पे आप बर्तन रखते हैं और जहाँ पर आप बर्तन धो के जिस बास्केट में रखते हैं उसे फिर से अलग से एक ऐसी जगह रखिए जहाँ पे वो काउंटर पे दिखाई ना दे, क्योंकि काउंटर पर रखा हुआ जितना सामान होगा वो आपकी साफ किचन को हमेशा अनटाइडी ही दिखाएगा। और ठंड के मौसम में आप अपने घर के काम कैसे आराम से एफिशिएंटली कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के, आप अपने ये सारे काम इतनी इजीली निपटा सकते हैं। तो ऐसे छोटे-छोटे टिप्स मैं हमेशा आपके साथ शेयर करती ही रहूँगी। ये बात बहुत कॉमन सी है, आप सभी जानते हैं कि बर्तनों को धोने के बाद आप बाद आप उन्हें ज़रूर उनका स्पेस दें, पर हम हमेशा दिमाग से भूल जाते हैं। और जब आप खाना बना रहे होते हैं तो बहुत सारा खाना बचता है, तो उन सब चीज़ों को बड़े बर्तनों से दूसरे बर्तन में शिफ्ट ज़रूर कीजिए। किचन में यदि आप ऐसे ही सब्जी बनाई कुकर में छोड़ दी तो वो बहुत ज़्यादा बेकार सा लगता है। आज के टाइम के अनुसार भी चलिए, सब्जी बन गई है, तुरंत उसे दूसरे बर्तन में रिफिल कीजिए। और यदि आप मिट्टी के बर्तनों में यूज़ कर रहे हैं तो वो तो बहुत अच्छी बात है। भाई आपने खाना बना लिया है, सारे बड़े बर्तनों में से खाना आपने शिफ्ट कर दिया है, तुरंत आपने किचन भी वो साफ कर दिया है, तो आपका किचन बिल्कुल साफ, नीट एंड क्लीन लगेगा। जब मन करे, किसी को भूख लगेगी, वो खाना खाएगा, अपने इन्हीं बर्तनों में से उठा के खाना खा लेगा।
भाई यदि आप खाने को, जैसे आपने सब्जी बनाई है, आप उसे कुकर में से ही सर्व करते हैं, बाउल में शिफ्ट करते हैं, हैंड टू हैंड चल रहा है काम तो अलग बात होती है, लेकिन जब खाना बन चुका होता है उसके बाद जो थोड़ी सी सब्जी होती है तो आप कभी भी उसे भूले से कुकर में मत रखिए, तुरंत शिफ्ट करिए। और जो बड़े बर्तन होते हैं जिनमें हम खाना बनाते हैं तुरंत उन्हें वॉश करके रख दीजिए। तो ये छोटी छोटी सी बातें होती हैं जो आपके किचन को साफ रखने में हेल्प करती हैं। दूसरी बात है कि यदि एट प्रेजेंट उसी समय आपके घर में कोई गेस्ट भी आता है, कोई बाहर से मेंबर भी आता है, तो वो भी इन सारी बातों को फोकस में लेता है कि भाई सामने वाले ने खाना कैसे उसमें साफ करके रखा हुआ है। और हमारे कुछ ऐसे सामान होते हैं जो गर्मी में हम यूज़ नहीं करते हैं, सर्दियों में यूज़ करते हैं, तो इन सारी चीज़ों को अरेंज करना या इन सबको पैक करके सही से रखना भी हमारी ही जिम्मेदारी होती है। इससे आपका किचन का काम भी हल्का हो जाता है। और ठंड का मौसम सबका फेवरेट होता है। विंटर में सबको इतनी खुशी आती है विंटर के आते ही कि चीज़ों को यदि आप एक बार बनाते हैं, आज बना दी तो वो शाम तक आराम से चल जाती है, आपके पास थोड़ा सा टाइम भी बचता है। थोड़ी सी चीज़ों को ध्यान में रखने की ज़रूरत है। कुछ इजी स्टेप्स के साथ आप ठंड के मौसम का फुल एंजॉय कीजिए। ठंड के मौसम में आप अपने घर के काम कैसे आराम से एफिशिएंटली कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के, तो ये सारे आप आराम से कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप पूरा दिन किचन में ही लगे रहें। भाई विंटर में इतने सारे काम अपने आप बढ़ जाते हैं। जो आपके वुलन क्लॉथ्स होते हैं, एक तो उनको केयर की ज़्यादा ज़रूरत होती है। जब हम उन्हें फोल्ड करके रखते हैं, जो हमारी कबर्ड है वो स्पेस वहाँ पे ख़त्म हो जाता है। और दूसरी बात सॉक्सों की, सर्दियों के मौसम में भी सॉक्स सभी पहनते हैं और सॉक्स का पेयर जब गड़बड़ हो जाता है तो जब बड़ी झुंझल आती है कि भाई अभी तो सॉक्स ढूंढ के रखे थे फिर से गायब हो गए, तो सॉक्स आपके इधर उधर ना बिखरें, तो सॉक्सों के लिए मैं आज आपको एक ट्रिक बता रही हूँ। तो करना कुछ नहीं है आपको, दोनों सॉक्सों को इकट्ठा कीजिए, एडी से एडी, पंजे से पंजा मिलाइए और इसको फोल्ड कीजिए। और फोल्ड करने के बाद जो ऊपर वाला सॉक्स है उसको अंदर की तरफ को मोड़ दीजिए। इस तरीके से करने से आप अपने सारे सॉक्सों के पेयर को इस तरीके से रखिए और जिसका भी सॉक्स होगा आपको दूर से दिख जाएगा भी ये सॉक्स वहाँ पे है। दूसरी बात जो आपको हेल्प करेगी, दूसरा सॉक्स जो होता है वो बिल्कुल आपको वहीं पे मिलेगा। जब आपको दूर से दिख गया भी ये वाइट वाले सॉक्स हैं और ये बच्चे के स्कूल के हैं, तो आपने तुरंत निकाल ली वहाँ से और उसका जो दूसरा पैर का सॉक्स है वो उसी के साथ आपने एडजस्ट एडजस्ट करके पहले से ही रख दिया था। तो एक तो आपका समय बचा और कि भाई आपको सॉक्स ढूँढने नहीं पड़े।
और दूसरा कि जब आप इस तरीके से दिन भर काम करते हैं और दूसरा काम करने के लिए जाते हैं और पीछे से आवाज़ आती है, मेरे सॉक्स कहाँ गए? तो ये बात बहुत ही ज़्यादा इरिटेट करती है। तो जब आप दिन भर काम करते हैं, आपने सारे काम करे और लास्ट वाला जो काम होता है वो इस तरीके से प्रॉब्लम कर दे कि भाई सॉक्स नहीं मिल रहे, तो बहुत ज़्यादा मतलब गुस्सा आता है। तो इन सारी बातों को गुस्सा करना ये सब छोड़ दीजिए, टाइम के साथ थोड़ा सा एडवांस हो जाइए, नई नई टेक्नोलॉजियों का यूज़ कीजिए। तो सॉक्स तो आप लोग पहले भी पहनते थे, अब भी पहनते हैं, बस उनको यूज़ करना या सही से मेंटेन करके रखना, इन्हीं बातों को सीखा है और सीख के अपने घर को एक अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज करके रखा है। भाई जब आपके हस्बैंड बाहर जाएं या आप बाहर जाएं और कोई चीज़ ढूंढनी पड़े तो वहीं पे आपको गुस्सा आता है। जब आपको चीज़ सामने रखी हुई मिलेगी तो ना आपको गुस्सा आएगा, आप अपना समय भी बचा पाएंगे। जब समय आपके पास बचेगा तो आप अपनी स्किन का भी केयर करेंगे। भाई सर्दियों में थोड़े से हाथ पैर क्रैक सभी के होते हैं, तो अपने हाथ पैरों पे भी कुछ ना कुछ कोई भी मॉइस्चराइजर लगाइए और जब आपके हाथ पैर खूब अच्छे होंगे तो आप इन्हें देख के बहुत ही अच्छा महसूस करेंगे। तो इसी के साथ आज की वीडियो का मैं लास्ट करती हूँ। प्लीज़ मेरी वीडियो में कमेंट ज़रूर करना, भाई आपने ये बात इस तरीके से कही है, तो ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर कीजिए और लास्ट में कहूँगी सब्सक्राइब ज़रूर करें।